श्री गनेशाय नमहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है तो आएए जानते है इस दिन चंदरमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों इस दिन चंदरमा आपकी कुंडली में बारवे भाव में रहेंगे दोस्तो बारवे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता है अगर आप विदेश में रहते हैं, विदेश में बिजनेस करते हैं, नोकरी करते हैं तो आप के लिए ये दिन काफी अच्छा रहेगा जी हाँ दोस्तो बारवे भाव में चंद्रमा के होने से आपको विदेश से लाब होगा विदेश में अगर आपका बिजनेस है या आप विदेश में नोकरी करते है तो आप के लिए ये समय शुब रहेगा विदेश से आप धन कमा पाओगे, विदेश से धन कमाने के अच्छे मोके आपको इस समय में मिल सकते है जो स्टूड़न्स पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं, उनकी इच्छाय भी पूरी हो सकती है विदेश से आपको हर तरह का लाब इस समय में मुंकिन है लेकिन बाकी चेत्रों में लाब होनी की संभावना काफी कम रहेगी क्यूकि इस दिन सुबह से ही आलस से से घिरे रह सकते है काम करने की गती धीमी रहेगी, हर काम में रुकावटी नजर आ सकती है इस दिन आपका मन भी परेशान रहेगा किसी प्रकार का टेंशन भी आपको इस समय में सता सकता है इस समय में आपको चोट लगने की संभावना भी रहेगी तो आपको संभल कर रहना होगा इस वक्त आपको यात्राय भी करनी पड़ सकती है लेकिन यात्रा करने के लिए समय अनुकुल नहीं है, अगर करनी ही पड़े तो सावधानी जरूर बरते, कही पर भी लापरवाही ना दिखाए, अगर हो सके तो यात्रा कुछ समय के लिए टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, व्यापारियों को काम में रुकावटे, अगर कर सोच समझ कर ही करें, नोकरी करने वालों के लिए भी ये समय अनुकुल नहीं है, कारिक्षेत्र में वाद विवाद हो सकते है, काम में मन भी नहीं लगेगा, इस दिन आप तोल मोल कर ही बोले और हो सके तो अपने बौस से ना मिले, इस दिन दामपत्ति जीवन में अशांती रहेगी, पती पतनी के बीच नोक जोक हो सकती है, इस समय में हर काम में आपको सतर्प रहना होगा, किसी और के जगड़े से भी थोड़ा दूर ही रहेगा, नहीं तो आप उसमें फच सकते है, गर परिवार में अशांती का माहुल इस समय में देखने को मिल सकता है इस दिन लवलाइप में थोड़ा तना उत्पन हो सकता है, बीते हुए कल की बातों से भी परिशानिया आ सकती है, पार्टनर के साथ प्यार से पेशाए, अगर कोई विवात की स्थिती उत्पन होती भी है, तो उसे बढ़ने ना दे, स्टुडन्स के लिए भी ये समय रुक प्रावटे आ सकती है, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, मन भटक सकता है, इस वक्त अपने लक्षपर केंदरित रहे और अपना प्रयास जारी रखे, इस दिन स्वास्थे ठीक रहने की संभावना भी काफी कम रहेगी, इस समय में आप शारिरिक दुरबलता मैसूस कर सकते है, इनर्जी की कमी रह सकती है, साउधानी जरूर बरते, इस दिन आप अगर कववों को रोटी डालते हो, तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, जी हाँ, चाहे वो कववा रोटी खाए या ना खाए, आपको बस कववे के नाम के रोटी निकालनी है, किसी जरूरी काम स जाते वक्त, चांदी का सिक्का घर से ही साथ लेकर जाए, अगर कोई जरूरी काम इस वक्त तरना ही पड़े, तो ये उपाई जरूर करे, और अपने माथे पर अगर आप चंदन या केसर का तिलक लगाते हैं, तो शांती बने रहेगी, आपका मनशान्त रहेगा, जगड़ फसाद नहीं होगे, इन उपायों से मनशान्त रहेगा, कामों में आने वाली रुकावटी दूर हो सकती है, और दिन बहुत अच्छा बन सकता है, साथ ही दोस्तों मंदिर में जाकर भगवान का दर्शन करें, और एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुल्लक में जिस आते हैं, जो भी ग्रहों की निगेटिव इफेक्ट हम पर आ चुके है, वो निकल सकते हैं और हमारा पूरा शरीर पॉजिटिव इनर्जी से भर सकता है, इस वज़े से हमारा पूरा दिन अच्छा जाएगा, जी हाँ, इस वज़े से सुबह टहलने जाना काफी करें इस दिन अगर आप पीले रंग का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा और तीन अंग इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में अवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है, जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का स हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजो से कंगाल हो सकते हैं अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होत कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चप्पल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते है दोस्तों ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो प उतना पास सकते हैं, उतना नहीं पास सकेंगे, क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप सुतरा रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीड दिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, जिन लोगों को पता नहीं है, उनके घर आपको सामान मिलेगा ही, लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज़्यादा कम हो तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे तूटे-फूटे बरतन आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उرجा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उرجा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मूर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मूर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पातें साफ नहीं रख पा कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तर के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद